Hello friends, welcome back. दोस्तों, आज जिस film की बात होगी वो film है Kangana Ranaut स्टारर Tejas, जो 27 अक्टूबर को रिलीज हुई। पेट्रियाटिज्म और ब्रेवरी पर बॉलीवुड में कई फिल्में बनी हैं। आमतौर पर इन फिल्मों में देश पर हंसते हंसते सेक्रीफाइस होने वाले अक्सर हीरो होते हैं, मगर डायरेक्टर Sarvesh mewara की film Tejas में दो हीरोइंस के हीरोइज्म को देखना नयापन लाता है। हालांकि उन्होंने स्टोरी और वीएफएक्स पर मेहनत की होती तो film का अंदाज और दमदार हो सकता था। अब आती हूँ मैं स्टोरी डिकोड सेक्शन में। कहानी में Tejas Gill यानी कि Kangana Ranaut Indian Air Force की ब्रेव फाइटर पायलट है, जो film के पहले ही सीन में अपने सीनियर्स के ऑर्डर्स की परवाह किए बगैर अपनी जान जोखिम में डालकर एयरफोर्स के बड़े ऑफिसर की जान बचाती है। Tejas के इस कदम पर इन्वेस्टिगेशन कमेटी उस पर एक्शन लेने वाली होती है, लेकिन तभी खबर आती है कि पाकिस्तानी टेररिस्ट्स ने देश के एक बहुत ही करेजस इंटेलिजेंस एजेंट को हॉस्टेज बना लिया है। अब यदि हिंदुस्तान ने पाकिस्तान की शर्त नहीं मानी तो वो उसका सर कलम कर देंगे, मतलब उसे मार देंगे। इंडियन इंटेलिजेंस एजेंट के रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए Tejas और उसकी को पायलट आफिया यानी कि Anshul chauhan को भेजा जाता है। ये दोनों जब रेस्क्यू ऑपरेशन को अंजाम देने जाते हैं तब इन्हें पता चलता है कि आतंकवादी राम मंदिर पर बम धमाका कर हिंदू मुस्लिम कम्युनिटी के बीच दंगा करवाना चाहते हैं। Tejas का एक दर्दनाक पास्ट भी है, जिसमें 26/11 के टेररिस्ट अटैक में वो अपने माता-पिता, भाई और मंगेतर को खो चुकी है। बस उसका वही पास्ट उसे अपनी जान कुर्बान कर टेररिस्ट का खात्मा करने के लिए inspire करता है। अब आगे के मिशन कैसे पूरे होते हैं या नहीं होते, इसके लिए film देखनी पड़ेगी। अब आती हूँ मैं एक्टर्स के परफॉर्मेंस और कई टेक्निकल एस्पेक्ट्स पे। डायरेक्टर Sarvesh mewara की कहानी में दो हीरोइनों को अनकन्वेंशनल रोल में देखना अच्छा लगता है, लेकिन film की प्रॉब्लम ये है कि डायरेक्टर का पूरा जोर हीरोइंस के हीरोइज्म को एस्टेब्लिश करने में जाता है, कहानी को कसने में नहीं। कहानी का फर्स्ट हाफ काफ़ी स्लो है, सेकंड हाफ रफ्तार पकड़ता है, पर क्लाइमेक्स प्रेडिक्टेबल लगता है। एयरफोर्स में Tejas की ट्रेनिंग, परिवार के साथ उसका रिश्ता और उसका लव ट्रैक राहत वाले हैं, मगर रेस्क्यू ऑपरेशन में हवा में फाइट और पाकिस्तान में घुसकर इंडियन सीक्रेट एजेंट को छुड़ा लाने की टेक्निक कन्विंसिंग नहीं लगती। Tejas के एरियल स्टंट्स इम्प्रेस करते हैं, लेकिन film का वीएफएक्स कमज़ोर लिंक है। कई सीन टॉम क्रूज की फिल्मों की याद दिलाते हैं। कहानी इमोशनल लेवल पर जोड़ने में कमतर साबित होती है। Tejas और आफिया के बीच का डायलॉग, अगर हम सफल नहीं हुए तो लोग कहेंगे लड़कों को भेजना चाहिए था। नॉन ट्रेडिशनल फील्ड में महिलाओं द्वारा खुद को साबित करने के प्रेशर को भी दर्शाते हैं। हरि वेदांतम की सिनेमेटोग्राफी डेजर्ट्स में एयर स्ट्राइक्स, फ्लाइट और बैटल्स को अट्रैक्टिव ढंग से प्रेजेंट करते हैं। शाश्वत सचदेव की म्यूजिक में दिल है रांझना और जान द जैसे सॉन्ग अच्छे बन पड़े हैं। ये पूरी film Kangana Ranaut के कंधों पर टिकी है। film में उनके 16 साल की जर्नी को दिखाया गया है। इसमें डीजिंग टेक्निक का इस्तेमाल किया गया है। वो अपने रोल को खूबसूरती से अंजाम देती है। फाइटर पायलट के रूप में उनकी एजिलिटी और शार्पनेस नजर आती है। उनके फेलो पायलट आफिया के रूप में Anshul chauhan ने अपने रोल को पावरफुल ढंग से निभाया है। Tejas के लवर के रोल में वरुण मित्रा स्वीट लगे हैं। आशीष विद्यार्थी ने हाई रैंकिंग ऑफिसर के रूप में अपने रोल के साथ जस्टिस किया है। film की सपोर्टिंग कास्ट को ज़्यादा मौका नहीं मिला है। आरिफ शेख की एडिटिंग भी एवरेज है, मतलब और शार्पनेस की ज़रूरत थी। ड्यूरेशन 112 मिनट्स। 27 अक्टूबर से नज़दीकी सिनेमा घरों में चल रही है। अब आती हूँ फाइनल सेक्शन में, मतलब film देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। My verdict, if you are a fan of Kangana Ranaut and are fond of patriotic films, then you can watch this film. Thank you. मैं यहीं पे इस वीडियो को एंड करूंगी। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।